हाय स्टूडेंट, कैसे हैं आप? होप आप अच्छे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, स्टडी कर रहे होंगे। तो आज का जो टॉपिक मैंने लिया है एटम एंड मॉलिक्यूल से लिया है, नाइन्थ क्लास का ये टॉपिक है और इसमें हम आज करेंगे Molecular Mass. Molecular Mass जो आप कैसे निकाल सकते हैं। तो Molecular Mass, जैसे हमने पढ़ा ना कि मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं ना, मॉलिक्यूल्स जो है वो कैसे बनते हैं, by the combination of atoms. जब एटम्स जो होते हैं वो टू और मोर एटम्स जो होते हैं जब वो कंबाइन करते हैं तो वो मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। तो इस तरह से Molecular Mass भी हम ऐसे निकालते हैं कि किसी भी फार्मूले में जो एटॉमिक मास होता है उसी को हम प्लस करते हैं और उससे Molecular Mass जो है वो निकल जाता है, है ना। तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम, अ, एच टू ओ का अगर हम Molecular Mass निकालेंगे, इसका Molecular Mass जो है वो निकलेगा। तो एटॉमिक मास अगर हाइड्रोजन का हम देखते हैं ना, एटॉमिक मास, क्योंकि एटॉमिक मास को ही हम प्लस करेंगे और Molecular Mass जो है वो आ जाएगा। तो एटॉमिक मास होता है हाइड्रोजन का, हाँ, वन, एक होता है इसका, और यहाँ पे दो एटम है इसके, तो वन इंटू टू यानी कि यहाँ पे हो जाएगा टू। और ऑक्सीजन का आपको पता है, ऑक्सीजन का जो एटॉमिक मास होता है वो कितना होता है, that is sixteen, sixteen होता है। यहाँ पे एक ही एटम है तो सिक्सटीन इंटू वन, तो ये होगा आपके पास two plus sixteen into one, that is two plus sixteen बराबर है एटीन, है ना, एटीन यू. यू जो है यूनिफाइड यूनिट है इसका। तो यहाँ पे Molecular Mass जो है इसका एटीन आया है ना। अगर हम, अ, और एग्जांपल लेते हैं, जैसे एच एन ओ थ्री का अगर हमने एटॉमिक मास निकालना है, ए, सॉरी Molecular Mass निकलेगा इसका, तो हाइड्रोजन का वैसे ही कितना है वन, वन इंटू वन और प्लस नाइट्रोजन का कितना होता है फोर्टीन, है ना, फोर्टीन और प्लस ऑक्सीजन का कितना होता है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन इंटू तीन करेंगे इसको तो ये आएगा वन प्लस फोर्टीन और sixteen into three that is forty eight. तो टोटल कितना हो गया यूनिट मास है वो हम निकालते हैं किसका, आयंस का, ठीक है, आयंस का निकालेंगे हम यहाँ पे। जो फार्मूला यूनिट मास है वो हम आयंस का निकालते हैं, जैसे, आ, जैसे एन ए सी एल है, है ना, जैसे एन ए सी एल है, तो इसका हम फार्मूला यूनिट मास जो है वो निकालते हैं, क्योंकि ये आयंस होते हैं ना, सोडियम और क्लोराइड जो है ये आयंस होते हैं, एन ए पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव। तो इसका अगर हम निकालते हैं तो आ, जैसे ट्वें-, सोडियम का कितना होता है, सोडियम का होता है ट्वेंटी थ्री एटम मास और क्लोरीन का होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, है ना। तो twenty three into one plus thirty five point five into one, तो ये आ जाएगा twenty three plus thirty five point five. इसको हम प्लस करेंगे थर्टी फाइव पॉइंट फाइव और ट्वेंटी थ्री को प्लस करेंगे तो ये आएगा फिफ्टी एट पॉइंट fifty eight five point U. तो इस तरह से इनका जो Molecular Mass निकलता है उसको हम फार्मूला यूनिट मास जो है वो बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट यहाँ पे मोल कंसेप्ट। देखो मोल कंसेप्ट क्या है, मोल कंसेप्ट यहाँ पे हम इसको एग्जाम्पल के साथ ही समझने की कोशिश करेंगे। जैसे मेरे पास एक रिएक्शन है two H two plus O two arrow, ये बनता है टू एच टू ओ। अब ये रिएक्शन क्या बताती है, देखो दो बातें बताती है ये रिएक्शन। एक तो ये बताती है कि हमने दो मॉलिक्यूल किसके लिए, टू मॉलिक्यूल्स हमने किसके लिए, हाइड्रोजन के, और एक मॉलिक्यूल किसका है, ए, दो मॉलिक्यूल किसके हैं, दो मॉलिक्यूल जो है वो, टू मॉलिक्यूल जो है वो किसके हैं, ऑक्सीजन के हैं। तो दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के और दो मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के जो है वो क्या बनाते हैं, ये दो मॉलिक्यूल किसके बना रहे हैं, वाटर के जो है वो बना रहे हैं ना, दो मॉलिक्यूल जो है वो वाटर के बना रहे हैं। तो एक तो ये बताती है ये रिएक्शन, और दूसरा ये रिएक्शन क्या बताती है कि two into four, four U, four U जो एटॉमिक मास है हाइड्रोजन का, that combine with, वो किसके साथ कंबाइन करा है, that is thirty two U of oxygen, यानी कि ऑक्सीजन का जो thirty two U atomic mass है वो फोर you किसका, हाइड्रोजन का जो एटॉमिक मास है उसके साथ कंबाइन करके क्या बना रहा है, that is thirty six U किसका, वाटर का जो है वो थर्टी सिक्स एटॉमिक मास जो है वो किसका बना रहा है, वाटर का जो है वो बना रहा है। तो दो चीज़ें जो है ये रिएक्शन बताती है, एक तो बताती है यहाँ पे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है ना, और दूसरा बताती है ये एटॉमिक मास। अब यहाँ पे किसी भी केमिकल रिएक्शन में, कोई भी केमिकल रिएक्शन अगर हम लेते हैं तो उसमें number of atoms, number of atoms या number of, number of molecules को बताना या रिप्रेजेंट करना जो है वो बेस्ट रहता है as comparison to, to show their atomic mass, है ना। एटॉमिक मास को ना दिखाते हुए उसके अगर हम एटॉमिक नंबर, सॉरी, ये उसके एटम्स या मॉलिक्यूल्स को हम बताते हैं ये वाला मेथड, तो ये ज़्यादा कन्वीनियंट जो है वो रहता है। तो इसी आ, के लिए यहाँ पे एक कंसेप्ट जो है वो निकला, that is a mole.
mole. ठीक है, मोल जो है एक कंसेप्ट निकला। तो वन मोल का मतलब क्या हुआ? वन मोल का मतलब क्या हुआ कि किसी भी आ, किसी भी स्पीसीज में, स्पीसीज मीन्स किसी भी एटम में, किसी भी मॉलिक्यूल्स में या किसी भी आयंस में या किसी भी पार्टिकल्स के अंदर जो नंबर ऑफ जो नंबर ऑफ एटम्स या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे वो बताएंगे मोल। वो किसके बराबर होंगे? वन मोल के बराबर जो हम उसको हम मान के चलेंगे। और वन मोल की जो वैल्यू होगी, वन मोल की जो वैल्यू है that is also fix, वो फिक्स होगी और that is six point zero two two into ten power twenty three particles के बराबर जो वो होगी। तो एक मोल की वैल्यू जो है यहाँ पे फिक्स होगी और इस वैल्यू को हमने नाम दिया है एवोगाद्रोस नंबर। ठीक है, ये जो वैल्यू है six point zero two two into ten power twenty three, this is called Avogadro's number जो है इसको हम बोलते हैं। और ये वन मोल के बराबर होता है ना, वन मोल की जो वैल्यू है वो ये फिक्स होती है, एक मोल में ये फिक्स होगी। ठीक है, और इसमें हम यू जो है that will convert into G, gram में उसको हम लिखेंगे। अब अब यूनिफाइड की जगह हम उसको ग्राम में लिखेंगे मोल के केस में, और इसको फिर हम क्या बोलेंगे, gram atomic, gram atomic mass. ठीक है, ए एम यू की जगह या यू की जगह हम जी लिखेंगे, ग्राम एटॉमिक मास जो है वो लिखेंगे। जैसे अब यहाँ पे हम एग्जाम्पल के साथ समझते हैं इस मोल कंसेप्ट को थोड़ा सा कि वन मोल जो है क्या है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ हाइड्रोजन का एग्जाम्पल, तो हाइड्रोजन का जो एटॉमिक मास होता है that is one you, ठीक है, वन you के बराबर होता है, एक होता है इसका एटॉमिक मास। तो वन you वो किसके बराबर होगा, that is one mole के बराबर जो है वो होगा। ठीक है, और वन मोल की वैल्यू जो है that is fix ji six point zero two two instant tens power twenty three, है ना। और अगर यहाँ पे मैं सेकंड एग्जांपल लेता हूँ, ऑक्सीजन का ले लेता हूँ, ऑक्सीजन का जैसे सिक्सटीन you है ना, ऑक्सीजन का मैं अगर सिक्सटीन you ले, लेता हूँ, इसका जो एटॉमिक मास है ऑक्सीजन का that is sixteen, तो सिक्सटीन you, sixteen you जो एटॉमिक मास है ऑक्सीजन का that is equal to one mole, उसको फिर वन मोल जो है वो बोल दिया जाता है, that is एवोगाद्रोस नंबर के बराबर जो वो होता है, ठीक है। तो कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है कि वन मोल कुछ नहीं है, वन मोल क्या है, दैट इज इक्वल टू जो उनका एटॉमिक मास है, किसी भी एलिमेंट का, किसी भी आयंस का, किसी पार्टिकल्स का जो एटॉमिक मास है वो किसके बराबर होगा, सीधा ही वन मोल के बराबर जो वो होगा, है ना। जैसे ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है, या जैसे नाइट्रोजन का आपको पता है फोर्टीन होता है, तो फोर्टीन जो यू है that is equal to one mole, वो वन मोल के बराबर ही। हम अब, अब हम फोर्टीन यू नहीं लिखेंगे नाइट्रोजन के लिए, सिक्सटीन यू नहीं लिखेंगे ऑक्सीजन के लिए, हम क्या बोलेंगे, वन मोल बोलेंगे इसको, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे फोर्टीन की जगह ट्वेंटी एट लेता हूँ नाइट्रोजन के लिए, कि जो, आ, नाइट्रोजन का जो एटॉमिक मास यहाँ पे ले रहा हूँ ट्वेंटी यू ले रहा हूँ, तो that means सीधा ही क्या बात हो गई कि ये टू मोल के बराबर हो जाएगा, है ना। फोर्टीन जो है वो वन मोल के बराबर है, तो ट्वेंटी एट जो होगा वो टू के बराबर हो जाएगा। और अगर मैं सेवन ले के चलता हूँ, उसको सेवन बोलता हूँ, तो ये कितना हो जाएगा, वन अपॉइंट टू, हाफ हो जाएगा, ये हाफ मॉलिक्यूल के बराबर जो वो हो जाएगा। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट जो है वो मोल का है, ठीक है। अब ये मोल जो टर्म थी that was introduced by Wilhelm, जो साइंटिस्ट थे विलहेमल ऑस्टवाल्ड, विलहेल्म ऑस्टवाल्ड ने ये टर्म जो है वो इंट्रोड्यूस की थी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा। विलहेमल ऑस्टवाल्ड ने ये टर्म जो इंट्रोड्यूस की थी कब, एटीन नाइनटीन सिक्स में, एटीन नाइंटी सिक्स में। और ये लेटिन वर्ड है, है ना, लेटिन वर्ड था ये। ये जो मोल है that is not a English word, it is Latin word है ये मोल। और इसका इंग्लिश में क्या मतलब होता है, that is heap या पाइल, मतलब हीप या पाइल मतलब ढेर, एक ढेर है ये, मतलब हिंदी में अगर इसको बोलेंगे तो एक हीप का मतलब एक ये ढेर है, मोल जो है, है ना। तो ये कंसेप्ट जो था वो मोल का था। अब इसको थोड़ा सा हम एग्जाम्पल के साथ करेंगे, फाइनल इसको क्लोज देंगे हम मोल कंसेप्ट को। एक एग्जाम्पल मैं लेके चलता हूँ, हमारी बुक में भी है ये एग्जाम्पल कि हमने नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं। अब देखो नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे हम, नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे किसमें, हाँ एग्जाम्पल है यहाँ पे 52 ग्राम ऑफ हीलियम एटम, ठीक है, इसमें हम निकालेंगे नंबर ऑफ मोल्स। तो नंबर ऑफ मोल्स को निकालने का सीधा फार्मूला है, number of moles is equal to given mass Given mass upon molar mass, या इसका जो एटॉमिक मास होगा उसके बराबर होगा, ठीक है। तो गिवन मास कितना है इसका, 52 ग्राम है, और इसका मोलर मास अपना कितना है, that is 4। Moles के केस में इसको मोलर मास जो वो बोलते हैं ना, एटम के केस में एटॉमिक मास बोलते हैं, मॉलिक्यूल के केस में Molecular Mass बोलते हैं, तो यहाँ पे हम मोलर मास जो है इसको बोलेंगे। तो इसको अगर हम, अ, 52 अपॉन 4 इसको हम काटते हैं तो आपको पता है कितना आता है ये, 13, है ना, 13 जो है वो इसका आंसर है। तो 13 मोल्स जो है वो इसके अंदर होंगे, है ना। 13 मोल्स जो है वो 52 ग्राम ऑफ हीलियम है, 13 मोल्स जो वो होंगे, है ना। और सेकंड एग्जांपल अगर हम करते हैं कि हमारे पास दिया है 12.044 इंटू, अ, टेंस पावर 23 पार्टिकल्स दिए हैं, इसमें आपने नंबर ऑफ मोल्स जो वो निकालने हैं, है ना, इसके अंदर कितने मोल्स हैं। तो वैसे तो सिंपल सा भी ये, अ, क्लियर हो जाता है कि 1 मोल आपको पता है किसके बराबर होता है। 1 मोल का मैंने बताया आपको कि 1 मोल जो है that is is equal to Avogadro number 6.022 into ten power 23 के बराबर होता है। अगर इसका मैं डबल कर देता हूँ तो यही आता है। तो इसको हम निकालेंगे number of moles is equal to given particles, given particles जो हमारे पास दिए हैं और अपॉन करेंगे इसमें हम एवोगाद्रोस नंबर, एवोगाद्रोस नंबर, है ना। तो that is Avogadro's number को हम डिनोट करते हैं एन नॉट से, है ना, और ये नंबर ऑफ पार्टिकल एन से, तो इसकी वैल्यू जो आएगी that is 12.044 into ten power 23 और upon Avogadro that, that is 6.022 into ten power 23 के बराबर। तो यहाँ से कट जाएगा और ये आ जाएगा 2, तो 2 मोल्स के बराबर जो है वो हो जाएगा, ठीक है। ऐसे भी ये इसी का डबल था, उसी का डबल जो है ये 12 था, ठीक है। तो 2 मोल्स के बराबर जो है यहाँ पे आ जाए। तो ये, अ, मोल कंसेप्ट है सिंपली कि जितना एटॉमिक मास होगा किसी भी एलिमेंट का उसको हम क्या मान के चलेंगे, मोल्स जो है वो मान के चलेंगे, और मोल की जो वैल्यू होगी that is 6.022 ten power 23, ये फिक्स वैल्यू होगी, ठीक है। तो इसके साथ ही आज का हमारा ये जो टॉपिक था यहाँ पे ही ये ख़त्म हुआ, ठीक है। Thank you.